Morning everyone. So we are doing chapter number eight that is money, है ना? और मनी में हमने अभी तक सीखा मनी को हम कैसे फिगर में लिखते हैं, डॉटेड फॉर्म में कैसे लिखते हैं, हम उसको रीड कैसे करते हैं, मनी की क्या क्या यूनिट्स है, रुपीज़ है, पैसे है, तो हम उनको आपस में कन्वर्ट कैसे करते हैं। एंड लास्ट क्लास में हमने देखा कि हम मनी को ऐड कैसे करते हैं, कितना ज़रूरी है है ना, हमारे लिए मनी ऐड करना। सिमिलरली अब अगर मैं आपको एक सिचुएशन दूँ, आपको मार्केट जाना है, ठीक है, मैंने आपको फिफ्टी रुपीज़ का नोट दे दिया और मार्केट जाके आपको थर्टी फाइव रुपीज़ का जो है कुछ चिप्स या चॉकलेट्स लेकर आने हैं, पर थर्टी फाइव रुपीज़ का ही लेके आना है, उससे ज़्यादा नहीं। बाकी जो भी बचेगा आपको मुझे देना है, ठीक है। तो अब क्या करोगे आप, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको शॉपकीपर को वापस कितने पैसे देने चाहिए, है ना, सो that गलत पैसे ना आ जाएं, शॉपकीपर कुछ गलत ना कर दे, है ना, कुछ गलती से आपको कम ज़्यादा पैसे ना दे दे। तो उसके लिए आपको खुद भी पता होना चाहिए कि भाई थर्टी फाइव रुपीज़ अगर आप खर्च कर रहे हो तो शॉपकीपर आपको फिफ्टी रुपीज़ के नोट में से वापस कितनी मनी करेगा, है ना। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, Subtraction, ठीक है। तो इस केस में हमारे लिए Subtraction कितना ज़रूरी हो जाता है, है ना। अगर हमें Subtraction नहीं आएगा तो हम तो उसको जान ही नहीं पाएंगे, we will not be able to understand कि हमें कितनी मनी मिलेगी, है ना। In today's class we will understand how to subtract money. Now again, जैसे हमने एडिशन में बोला कि जस्ट लाइक नंबर्स को हम ऐड करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम मनी uh, को भी ऐड करते हैं। एंड जैसे हम नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं, माइनस करते हैं, मनी को भी बिल्कुल वैसे ही सब्ट्रैक्ट करते हैं, it means minus करते हैं। तो हम जो है एंडी एंड एम्बी की स्टोरी से शुरू करेंगे एंड then हम Subtraction को समझेंगे कि मनी को हम कैसे सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, और फिर हम अपनी बुक के क्वेश्चंस करेंगे।
They are Andy and Amby. Andy cap में and Amby she is a girl. तो अभी ये दोनों मार्केट गए थे और शॉपिंग करके आए। अब शॉपिंग जो करके आए हैं तो इनके पास कुछ मनी वापस बची भी हुई है। Now they are just telling their parents कि उन्होंने कितना स्पेंड किया और कितना वो बचा के लेके आए। नहीं, एंडी के पास nine hundred seventy four rupees and seventy five पैसे हैं, ठीक है, और उसने four hundred fifty three and fifty पैसे की शॉपिंग कर ली। तो अब एंडी के पास कितनी मनी बची होगी, कैसे करेंगे? ऑब्वियसली टोटल कितनी मनी थी उसमें से कितना तो उसने खर्च कर लिया, तो अब कितना बचा होगा, क्या करेंगे, माइनस करेंगे। और माइनस जैसा हम प्लस करते हैं वैसे ही करेंगे। फोर हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज़ है और फिफ्टी पैसे है, Now first money कितनी है total? Nine hundred seventy four rupees seventy five पैसे। तो हम क्या करेंगे? रुपीस को कहाँ रखते थे? लेफ्ट साइड पे। एंड पैसे को कहाँ रखते थे? राइट साइड पे। तो हमने 75 और 50 राइट साइड पे रखा, 974 एंड 453 लेफ्ट साइड पे रखा। तो हमारे पैसे आ गए। अब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो कहाँ से स्टार्ट करते हैं? राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। It means five minus zero zero, seven minus five is two, five minus zero is five, not zero. ठीक है। नाउ अब रुपीस को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। जैसा हम Subtraction या एडिशन राइट साइड से शुरू करते हैं तो हम ऑब्वियसली पहले पैसे को किया, अभी रुपीस को कर रहे हैं। Four minus three is one, seven minus five is two. Now nine minus four कितना हो जाएगा? फाइव। तो इसका मतलब जो है एंडी के पास कितनी मनी बच गई? Five hundred twenty one rupees and twenty five पैसे। तो ये तो रही एंडी की money, five hundred twenty one rupees and twenty five पैसे। लेकिन हम जो क्वेश्चन करेंगे, हमें पहले वो जो रुपीस एंड पैसे है उसको पूरी तरह से पैसे में कन्वर्ट करना है, हुँ? और उसके बाद हम उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि अब वो सारे सिर्फ पैसे होंगे, रुपीस तो उसमें कुछ होगा नहीं, तो हम सिर्फ पैसे पैसे को माइनस कर देंगे। और जैसे हम नॉर्मल नंबर को माइनस करते हैं बिल्कुल वैसे ही हम पैसे को भी सब्ट्रैक्ट करेंगे।
तो अभी हमारे पास क्या है, twenty four rupees, question number three है, ए पार्ट में करूँगी एक्सरसाइज एट पॉइंट थ्री का, ठीक है, एंड आप इसका बी एंड डी पार्ट करोगे। Twenty four rupees seventy five पैसे एंड एट्टी रुपीज़ फिफ्टी पैसे। अब क्वेश्चन है, सबसे पहले आपको इसको पैसे में कन्वर्ट करना है। अगेन फिर से मेरी फर्स्ट मनी ये है, ठीक है, एंड सेकंड मनी मेरी ये है, और मुझे क्या करना है, फ्रॉम, यहाँ पे होगा एंड नहीं होगा, फ्रॉम होगा। फ्रॉम का मतलब इस वाली मनी में से इस वाली मनी को हमें माइनस करना है, ठीक है। तो आप सबसे पहले तो हम पैसे में कैसे कन्वर्ट करेंगे, हम ट्वेंटी फोर रुपीज़ को कन्वर्ट करेंगे। हमें पता है वन रुपी में कितने पैसे होते हैं, हंड्रेड पैसे होते हैं। तो फिर ट्वेंटी फोर रुपीज़ में कितने पैसे हो जाएंगे, क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड पैसे।
अब हम सेकंड चीज़, क्योंकि हमारे पास मनी सिर्फ ट्वेंटी फोर रुपीज़ नहीं है, सेवेंटी फाइव पैसे भी तो है, इसको भी तो इंक्लूड करेंगे इसके अंदर, मतलब हम इसको भी ऐड कर देंगे। तो हमारा टोटल मनी क्या हो जाएगी एक्चुअल में ट्वेंटी फोर हंड्रेड पैसे प्लस सेवेंटी फाइव पैसे, तो टोटल हो गया twenty four hundred seventy five पैसे। ये हमारी फर्स्ट मनी हो गई। ऐसे ही सेकेंड मनी भी हम करेंगे। फिफ्टी ऑलरेडी पैसे है, हमें सिर्फ एट्टी रुपीज़ को कन्वर्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, eighty rupees is equal to eighty multiply hundred. हम पैसे में कन्वर्ट कर रहे हैं ना, तो अभी हमारे पास हमने मल्टीप्लिकेशन में सीखा था ना, एट वन ज़ार एट, एंड जितने भी टोटल ज़ीरोज़ हैं वो हम आंसर में लगा देंगे एट थाउजेंड पैसे। अब हम आते हैं, ये सिर्फ एट्टी रुपीज़ तो नहीं था, फिफ्टी पैसे भी हैं इसमें, तो इसको भी तो हमें इंक्लूड करना पड़ेगा। अब इंक्लूड करने का मतलब क्या है, ऐड करेंगे, तो उस हिसाब से जो हमारी टोटल मनी ये सेकंड वाली है, ये है एट थाउजेंड प्लस फिफ्टी पैसे, it means eight thousand fifty पैसे। तो ये हमारी सेकंड मनी है। अब क्वेश्चन है, इस वाली मनी को सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम, फ्रॉम मतलब से, किसमें से सब्ट्रैक्ट करना है, एट्टी रुपीज़ फिफ्टी पैसे में से। तो हम यहाँ पे अब माइनस करेंगे।
मैंने यहाँ पे मनी लिख दी है, हमारी जो सेकंड मनी थी उसमें से हमें माइनस करना था, तो मैंने पहले उसको लिख दिया और जो फर्स्ट मनी थी उसको मैंने बाद में लिख दिया, पैसे में कन्वर्ट करने के बाद, कन्वर्ट मीन्स बदलने के बाद, ठीक है। अभी पैसे के नीचे हम पैसे लिखेंगे, अब माइनस करेंगे। माइनस कहाँ से करते हैं, राइट साइड से शुरू करेंगे। ज़ीरो माइनस फाइव कर सकते हैं, पॉसिबल है नहीं है, क्या करेंगे, बोरो ले लेंगे। फाइव से हमने बोरो ले लिया, फोर हो गया, ये बन गया टेन। अभी टेन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, फाइव। अब फोर माइनस सेवन फिर से पॉसिबल नहीं है, क्या करेंगे, बोरो लेंगे, यहाँ से बोरो लेंगे, पर ये तो खुद ही ज़ीरो है, तो हम इसके और हायर प्लेस के पास जाएंगे, यहाँ से बोरो लेंगे, ये बन जाएगा सेवन और ये बन जाएगा टेन। अभी टेन को भी इसको बोरो देना है, बोरो तो इसको चाहिए था, तो ये टेन भी अब क्या करेगा, अपना वन बोरो दे देगा, खुद नाइन बन जाएगा और ये बन गया फोर्टीन। अब फोर्टीन माइनस सेवन कितना होता है, seven, and nine minus four is five.
एंड ये हो जाएगा seven minus two is again five. तो इसका मतलब जो मनी है जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, five thousand five hundred seventy five पैसे। अब नेक्स्ट आता है हमें इसको सब्ट्रैक्ट करना है एज it is, इसको अरेंज करना है और फिर सब्ट्रैक्ट करना है। जैसा हमने पढ़ा कल की क्लास में भी कि एडिशन में हम इसको रीड कैसे करते हैं, थर्टी रुपीज और डॉट के बाद जो होता है वो पैसे होता है। पैसे राइट साइड पे होता है, रुपीज लेफ्ट साइड पे होता है डॉट के, है ना, ठीक है। तो हम बिल्कुल ऐसे ही इसको अरेंज करेंगे, जैसे वंस प्लेस के नीचे वंस प्लेस लिखते हैं, ऐसे ही डॉट के नीचे डॉट लिखेंगे, पैसे के नीचे पैसे लिखेंगे, रुपीज के नीचे रुपीज लिखेंगे, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे अरेंज करना। फिर से यहाँ पे रुपीज इतने को सब्ट्रैक्ट करना है from rupees seventy three dot five zero, इसका मतलब है इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है। तो पहले हम इस वाली मनी को लिखेंगे, फिर हम इसको लिखेंगे, ठीक है। तो पहले हमने लिख दिया seventy three dot five zero, ये हमारे पैसे होते हैं और ये हमारी रुपीज होती है। अब सेकंड मनी कौन सी है हमारी, ये वाली जिसको हमें माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। थर्टी रुपीज डॉट के नीचे डॉट और पैसे के नीचे पैसे। अब हम इसको माइनस करेंगे। माइनस कहाँ से करते हैं, राइट साइड से शुरू करते हैं हमेशा, ठीक है। जीरो माइनस फाइव पॉसिबल है माइनस करना? नहीं, क्या करेंगे, यहाँ से बोरो ले लेंगे, ये हो जाएगा फोर और ये बन जाएगा टेन। अभी टेन माइनस फाइव, फाइव हो गया। फोर माइनस टू कितना हो जाएगा, टू ओनली। डॉट के नीचे डॉट लगाया हमने। Three minus zero, three and seven minus three कितना हो जाएगा, फोर। तो हमारा जो आंसर आ गया वो आ गया rupees forty three dot two five, या हम इसको रीड करेंगे forty three rupees twenty five पैसे। और हमें इसी फॉर्म में आंसर लिखना है, तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। तो अब आप क्वेश्चन नंबर फोर का बी एंड सी पार्ट करोगे।